परिचाय बच्चो आज हम सामय अवस्था के बारे में जानेंगे भौतिक सामय में किसी निकाई की वह सामय अवस्था समाहित है जिसमें उसका प्रावस्था रूपांतरण होता है उधारण के लिए नमक की घुलन शीलिता जल का वाशबी करण आदी केल्शियम कार्बोनेट का विक्टन या हाइडोजन और आयूटीन के बीज अभिक्रिया जैसी रासाइनिक प्रक्रियाओं में सामय रासाइनिक साम में कहलाता है सामाने भौतिक सामय अवस्थाएं हैं ठोस और द्रव, द्रव और कैस, ठोस और कैस समांगी सामय अवस्थाओं में अभिकारक और उत्पाद समान प्रावस्था में होते हैं जबकि रासाइनिक सामयावस्थाओं में अभिकारक और उत्पाद अलग-अलग प्रावस्थाओं में होते हैं। इसलिए इस पूरे मॉड्यूल में हम सामयावस्था की बारे में जानेंगे। उत्तेशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। भौतिक अवस्था में सामय अवस्था की व्याख्या करना, द्रवों में ठोस या गैसों की घुलन शीलिता में सामय अवस्था की व्याख्या करना, रासाइनिक सामय अवस्था की व्याख्या करना, रासाइनिक सामय अवस्था का नियम व्यक्ति करना, समांगी सामयावस्थाओं की व्याख्या करना सामयावस्था इस्थिरांग के अनुप्रयोगों की चर्चा करना सामयावस्थाओं को प्रभावित करने वाले कारकों की चर्चा करना भौतिक अवस्था में साम में जब अभीकारक का सांद्रण स्थिर हो जाता है, तो इसमें कोई परिवर्थन नहीं होता है, और अभीक्रिया ठेरी हुई प्रतीत होती है. निकाई की ये अवस्था जिसमें कोई नेट परिवर्थन नहीं होता है, सामय अवस्था कहलाती है. ठोस द्रव साम्य अवस्था जब एक शुद्ध ठोस पदार्थ को गर्म किया जाता है तो ये एक निश्चित तापमान पर द्रव में परिवर्तित होने लगता है इस तापमान पर पदार्थ की ठोस और द्रव अवस्थाएं दाप की दी गई दशाओं के तहट सै अस्तित्व में होती है वायू मंडलिये ताप किसी शुद्ध पदार्थ के लिए वह ताप जिस पर ठोस और द्रव अवस्थाएं सै अस्तित्व में होती है पदार्थ का सामान गलनांग या सामान हिमांग कहलाता है गलनांग पर ठोस पदार्थ पदार्थ की द्रवावस्था के साथ समयावस्था में होता है ये मानते हुए कि बर्फ और जल को 273 केलविन यानी बर्फ के गलनांग पर एक पून रुपेंड रोधी थर्मस फिलास्त में लिया गया है इस निकाय का एक रोचक अभिलक्षन ये है कि तापमान तथा बर्फ और जल के द्रवेमान इस्थे रहते हैं ये बर्फ और जल के बीच गतिक साम में दर्शाता है चुकि बर्फ और जल के द्रवेमान में कोई परिवर्तन नहीं होता है इसलिए बर्फ से जल में जाने वाले अणों की संख्या जल से बर्फ में जाने वाले अणों की संख्या के बराबर होती है इस प्रकार सामय अवस्था पर गलनांग की दर पराबर हिमांग की दर द्रव वाश्प सामय अवस्था इस सामय को समझने के लिए आएए एक बंद पात्र में जल के वाश्पी करण का उधारन ले दे हैं जब जल की थोड़ी सी मात्रा को कमरे के तापमान पर एक निर्वातित पात्र में लिया जाता है तो ये वाश्पित होने लगता है सबसे पहले पात्र के भीतर का दाप पढ़ता है जैसे ही गैस प्रावस्था में अणों की संख्या बढ़ती है ये जल की सतह से टकरा कर इसे ग्रहण कर लेते हैं ये संखनन कहलाता है प्रारंब में संखनन की दर वाश्पी करण की दर से कम होती है लेकिन गैस प्रावस्था के अणों में प्रिद्धी के साथ संखनन की दर बढ़कर वाश्पी करण की दर की बराबर हो जाती है इस अवस्था में ये कहा जाता है कि सामे स्थापित हो गया है इस प्रकार सामय आवस्था में वाश्बी करण की दर बराबर संगनन की दर ठोस वाश्ब सामय आवस्था ठोस प्रावस्था से गैसिये प्रावस्था तक सीधे मात्यमेक दरव प्रावस्था से होकर गुजरे बिना ही इस्था नांतरण की प्रक्रिया उर्ध वुपातन कहलाती है इसके विपरीत किसी गैस को सीधे ठोस में परिवर्टित करने की प्रक्रिया निक्षेपन कहलाती है आईए शुश्क बर्फ का उधारण देखें द्रवो में ठोस या गैसों की घुलनशीलता संबंधी साम में द्रवो में ठोस विलियन जिसमें और अधिक विलैकन ना घुल सके संत्रिप्त विलियन कहलाता है उधारण के लिए यदि हम जल में लगतार चीनी मिलाते रहें तो एक अवस्था ऐसी आती है जब और अधिक चीनी जल में नहीं खुलती है संत्रिप्त विलियन सामे की अवस्था समरूप होता है जब द्रव में चीनी की घुलनशीलता की दर अफक शेपन की दर के बराबर होती है तो सामे अवस्था स्थापित कही जाती है ये सामयवस्था प्रकृति गतिक होती है इसे रेडियो एक्टिव ताहीन चीनी के संत्रिप्त विलियन में रेडियो एक्टिविता युक्त चीनी की कुछ मात्रा मिला कर प्रमाडित किया जा सकता है ये अवलोकन किया गया है कि विलियन और रेडियो एक्टिव ताहीन चीनी भी रेडियो एक्टिव हो जाती है द्रवों में गैस सिब जब एक कोल्ड रिंग की बोतल खोली जाती है तो उसमें घुली हुई कारबन डायोकसाइट बहुत तेजी से बाहर निकलने लगती है ये एक सामे अवस्था इस्थिती को दर्शाती है दिये गए ताप पर गैसी अवस्था में विलाई के अणों और द्रव में खुले अणों के बीच एक सामे अवस्था होती है इसे निम्न प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है द्रव में गैस की विलेता पर दाप के प्रभाव को हेंडी के नियम दोरा व्यक्त किया जाता है। इस नियम के नुसार, दिये गए तापमान पर किसी विलाइक के दिये गए द्रविमान में, खुली गैस का द्रविमान विलाइक के ऊपर गैस के दाप के सीधे समानुपाती होता है, M सीधे समानुपाती है, P के, M बराबर K P, किसी द्रव में गैस की विलेता तापमान में भौतिक प्रक्रम में शामिल समय अवस्था के समाने लक्षन 1. समय अवस्था पर निकाई के मापने योग के गुण धर्मनिस्थिर होते हैं 2. समय अवस्था पर दो विपरेत प्रक्रमों के बीच गतिक संतुलन होता है 3. केवल बंद निकाय में ही सामय अवस्था प्राप्त की जा सकती है 4. जब सामय अवस्था प्राप्त हो जाती है तो सामय अवस्था में शामिल पदार्थों की सांद्रता सहित एक वेनजक मौजूद होता है जो दिये का इतापान पर एक स्थिर्मान पर पहुंचता है रासायनिक प्रक्रमों में सामयावस्था, गदिक साम में, अभिक्रियाएं जिनमें अभिकारकों को पुनह बनाने के लिए उत्पाद अभिक्रिया नहीं करते हैं, अनुत क्रम्नियें अभिक्रियाएं कहलाती हैं, उधारन के लिए, सिल्वर नाइटरेट सोडियम क्लूराइट के साथ अभिक्रिया करके सिल्वर क्लूराइट और सोडियम नाइटरेट बनाता है अभिक्रियाईं जिन में अभिकारगों को पुनह बनाने के लिए उत्पाद अभिक्रिया करते हैं उत्क्रम्निये अभिक्रियाएं कहलाती है। सामय वस्था पर अग्रिम अभिक्रिया की दर, प्रतीब अभिक्रिया की दर के बराबर होती है। रासायनिक सामय प्रकृती में गतिक भी होता है क्योंकि अभिक्रिया सामय वस्था पर रुकती नहीं है। जब अगरिम और प्रादीब अभिक्रियाओं की दरें समान हो जाती हैं, तो अभिकारकूं एवं उत्पादों की सांद्रताएं इस्तिर रहती हैं. रासाइनिक प्राक्रमों में सामय अवस्था गतिक साम में आईए उधारन की साहिता से सामय अवस्था की व्याख्या करें जब केल्शियम कार्बोनेट को एक बंद निर्वातित पातर में 1073 केल्विन तक गर्म किया जाता है तो ये केल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डायोक्साइड गैस उत्पन करने के लिए अब घटित होने लगता है कार्बन डायोक्साइड दाब में व्रिधी करती है दाब में व्रिधी लगातार होती है क्यूंकि अभिक्रिया आगे बढ़ती रहती है और अंत में स्थिर हो जाती है और तब तक स्थिर रहती है जब तक तापमान स्थिर रहता है ये प्रतीत होता है कि अभी क्रिया एक ठेराव पर आ गई है हालकि CACO3 अभी भी उपस्थित रहता है ये दर्शाता है कि निकाई ने सामयवस्था प्राप्ति कर ली है रासाइनिक सामयवस्था का नियम और रासाइनिक इस्थिरांग द्रव्य अनुपाती क्रिया के नियम के अनुसार इस्थिर्टाप पर किसी रासाइनिक अभिक्रिया की तर अभिकारक अव्यवों के आणविक सांद्रण के गुडनफल के सीधे अनुक्रमन उपाती होती है साथी प्रतेक सांद्रण पत की खात कमान रासाइनिक समीकरण में उस अवियव के संख्यात्म कुडांक के बराबर होता है आईए एक साधारण उतक्रमन अभिक्रिया पर विचार करें अभिकारक A और B उतपाद C और D बनाने के लिए अभिक्रिया करते हैं सामे मिश्रण में सांद्रताएं निम्न प्रकार से संबंदित हैं इसे समीकरण एक नाम दें समीकरण एक सामे समीकरण कहलाता है केसी सामे इस्थिरांक कहलाता है और पद सामे अवस्था इस्थिरांक व्यन्जक कहलाता है निम्न प्रकार की सामान अभिक्रिया के लिए सामय अवस्था इस्थिरांग के लिए वयंजक को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है, जहां C इंकित करता है K को, अर्थात KC को मोल प्रती लीटर की सांद्रताओं में व्यक्त किया जाता है. समांग सामयावस्था इन अभी क्रियाओं के लिए सामय अवस्था इस्थिरांग को केपी द्वारा दर्शाया जाता है। एक बार लीटर प्रती मोल केल्विन एन बठे वी को मोल प्रती लीटर में सांद्रता सी के रूप में और पी को बार में व्यक्त किया जा सकता है। इसलिए पी बराबर सी आर टी। सामान अभिक्रिया के लिए के पी का मान है जहां सी डी ए और बी के करमशा पी सी पी डी पी ए पी भी आशिक दाप है। और इसे हल किया जा सकता है। sinkp और kc के बीच संबन्ध है। केपी और केसी गुणा आर्टी की खाद डेल्टा एन जहां संतुलित रासाहिनिक समिकरण में डेल्टा एन बराबर गैसिय उत्पादों के मोलों की संख्या, गैसिय अभिकारकों के मोलों की संख्या दाप को बार में व्यक्त किया गया है. विश्मांग सामय वस्था सामय वस्था इस्थिरांग के अनुप्रयो सामय वस्था इस्थिरांग के लक्षन सामय वस्था इस्थिरांग का मान अभिकारी अव्यवों की प्रारंबिक सांद्रता पर निर्भन नहीं करता है. सामय वस्था इस्थिरांग का मान ताप बदलने के साथ बदलता है. उत्क्रम्णिये अभिक्रिया के लिए उत्क्रम अभिक्रिया के सामयवस्था इस्थिरांग अग्रवर्ती अभिक्रिया के सामयवस्था इस्थिरांग का वित्क्रम होता है सामयवस्था इस्थिरांग उत्प्रेरक की उपस्तिती पर निभर नहीं करता है यदि सामयवस्था इस्तिरांग को सांदरता के पदों में व्यक्त किया जाता है तो विभिन अभिक्रियाओं के लिए इसके मातरक अलग-अलग होते हैं अभिक्रिया की सीमा का अनुमान लगाना सामय अवस्था इस्थिरांग का परिमार हमें उस सिमा के बारे में बताता है जिसके लिए अभीकारकों को सामय अवस्था प्राप्त करने से पहले उत्पादों में रुपान दरित किया जाता है अभीक्रिया की दिशा का अनुमाल लगाना अभीक्रिया भागफल क्यूँ किसी समय पर एक विशिष्ट बिंदू पर अभीक्रिया के दोरान उपस्थित उत्पादों और अभीकारकों की सापेकशिक बात्रा की गरना करता है इसे मोलर संद्रता के साथ QC और आंशिक दाप के साथ QP द्वारा दर्शाया जाता है समानने अभीक्रिया के लिए यदि QC केसी से अधिक है तो नेट अभीक्रिया पश्चवर्ती दिशा में होती है जो अभीकारकों की दिशा है यदि QC केसी से कम है तो नेट अभीक्रिया अग्रिवर्ती दिशा में होती है जो अभीकारकों की दिशा है यदि QC बराबर केसी तो अभीक्रिया सामय वस्था में है अर्थात नेट अभीक्रिया नहीं होती है सामे सांध्रताओं की गड़ना चरण एक सामे के लिए रासायनिक समीकरण लिखें चरण तो अभी क्रिया के लिए सामे अवस्था इस्थिरांग व्यांजक लिखें चरण तीन सभी अज्यात सांध्रताओं को एकल चर एक्स के पदों में व्यक्त करें चरण चार सामे अवस्था इस्थिरांग व्यांजक में सामे अवस्था सांध्रताओं यानि एक्स के पदों में उसको प्रतिस्थापित करें चरण पांच X के लिए समी करण हल करें चरंड 6 सामय अवस्था सांध्रताओं की करण के लिए चरंड 3 के व्यनजकों में X के लिए प्राप्त किये गए मान प्रतिस्थापित करें सामय अवस्था इस्थिरांग के अभिकरिया भागफल Q तथा गिप्स उर्जा जी के बीच संबंद, विशिष्ट निर्धारित दशाओं में निकाय से सौतंत्र रूप से उपलब्द उर्जा, जिसे उप्योगी कारे में लगाया जा सकता है, गिप्स उर्जा कहलाती है, संबंद है, इसे समीकरण एक के रूप में नाम दें, जहां ये मा मान गिप्स उर्जा दर्शाती है, हम जानते हैं कि सामय वस्था पर Q बराबर K और डेल्टा जी बराबर 0 ने समीकरण एक से पुनरवेस्थित करने पर प्राप्त होता है, ये समीकरण ताप और सामय वस्था स्थिरांग के मान गिप्स मुक्त उर्जा परिवर्तन से संबं सामय वस्था स्थिरांग है, यदि मान गिप्स मुक्त उर्जा में परिवर्तन 0 से अधिक है, तो Q एक से कम होता है, जिससे अगर अभिक्रिया आसान हो जाती है, सामय वस्था को प्रभावित करने वाले कारग, सांद्रण, ताप, दाब जैसे प्राचलों के प्रभाव का अधियन लाशात लिए सिध्धान्द की मदद से किया जा सकता है, इसके अनुसार यदि एक निकाए सामय वस्था में सांद्रण, दाब या ताप में परिवर्तन के अधिन है, तो सामय वस्था उस दिशा में अगरिसर होती है, जिस दिशा में परिवर्तन का प्रभाव समाम्त हो जाए, जब सामय वस्था वाले निकाए में अवियव की सांद्रण बढ़ जाती है, तो सामय इस्थानांत्रित हो जाएगा, जिससे मिलाए गए पदार्थ का उप्योग हो सके, बाना की सामय वस्था पर अभिकारकों में से किसी एक अभिकारक को मिलाया जाता है, तो अभिकारकों का उप्भूग करने के लिए सामय अगरिसरा में इस्थानांत्रित होगा, दूसरी तरफ यदि उत्पादों में से किसी एक उत्पाद को मिलाया जाता है तो उत्पादों का उपभोग करने के लिए साम में उत्क्रम दिशा में इस्थानांत्रित होगा उधारन के लिए नमी वाले दिन हमें ज्यादा पसीना आता है नमी वाले दिन पसीना ज्यादा निकलता है क्योंकि आसपास की वायू में जल वाश्प की मात्रा अथिक होती है और हमारा शरीर जल वाश्प के रूप में जल को नश्ट नहीं कर सकता सामय वस्था को प्रभावित करने वाले कारक दाप परिवर्तन का प्रभाव लाश शातिलिये सिध्धान्थ के नुसार वाहे दाप में वृध्धी सामय वस्था को इस प्रकार से प्रभावित करेगी कि दाप कम हो जाए इस कार्थ है कि साम में उस दिशा की ओर इस्थानांत्रित होगा जिस तरफ गैसी पदार्थों के मोलों की संख्या सबसे कम है। मोलों की संख्या कम होती है इसलिए दाब बढ़ जाता है। इस इस्थिती में साम में अग्रिदिशा में अग्रिसर होगा। अक्रिय गैस के योग का प्रभाव। स्थिर आयतन पर अक्रिय गैस निकाए का कुल दाब बढ़ा देती है। लेकिन अभी कारकूं एवं उत्पादूं का आंशिक दाब समान रहता है। और साम्यावस्था अपरिवर्तित रहती है। स्थिर दाब पर अक्रिय गैस का योग आयतन को बढ़ा देगा। इसलिए इस प्रभाव को संभारित करने के लिए साम्ये उस तरफ इस्थरांत्रित होगा जिस तरफ मोनो की संख्या अधिक हो गई है। उधारण के लिए स्थिर दाप पर अक्रिय कहस का योग सामे को उत्क्रम दिशा की ओर अग्रिसर करेगा। दाप परिवर्तन का प्रभाव रासायनिक सामे वस्था में दो अभिक्रियाएं शामिल होती हैं। उत्क्रम दिशा की ओर अग्रिसर होता है, क्योंकि ये मिलाए गई उश्मा के प्रभाव को समाप्त कर देता है। यदि दाप घटाया जाता है, तो साम में अग्रितिशा में इस्थानांत्रित होगा। इसलिए निम्नता अपमान अमोनिया के निर्मान के पक्ष में होगा। क्या आप जानते हैं? दो मिलियन डॉलर का पुरस्कार प्रदान किया गया। आईए हमने जो कुछ सीका है, उसे संक्षेप में दोहराएं। जब अभिकारक का सांद्रन स्थिर हो जाता है, तो इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, और अभिक्रिया रुकी हुई प्रतीत होती है। निकाई की ये अवस्था जिसमें कोई नेट परिवर्तन नहीं होता है, समय अवस्था कहलाती है। गलिनांग पर ठोस पदार्थ, पदार्थ की द्रव अवस्था के साथ समय अवस्था में होता है। द्रव और वाश्था अवस्था के बीच समय अवस्था में वाश्थी करण की दर बराबर संगनन की दर। ठोस प्रवस्था से सीधे कैसिये प्रवस्था में रूपांतरण और्धवपातन कहलाता है, और इसके विप्रीत रूपांतरण निक्षेपन कहलाता है। एक विलियन संत्रिप्त कहा जाता है यदि और अधिक विलय कड़ों को घोला नहीं जा सकता. द्रव्य अनुपाती क्रिया के नियम के अनुसार स्थिर्टाप पर किसी रासायनिक अभिक्रिया की तर अभिकारक अवियवों के आणविक सांद्रण के गुणनफल के सीधे अनुक्रमानुपाती होती है. साथी प्रतेक सांद्रन पत की घात कमान रहसाथएनिक समीकरन में उस अवियव के संख्यात्मक कुडां के बराबर होता है यदि अभिकारा कौरत पाद एक यही प्रावस्था में हों तो इस थापिच सामयवस्था समांगी सामयवस्थाईं कहलाती हैं सामय वस्थाएं जिनमें शामिल पदार्थ विभेन प्रवस्थाओं में उपस्तित होते हैं विश्मांगी सामय वस्थाएं कहलाती हैं सामय वस्था इस्तिरांग के अभिकरिया भागफल क्यों और गिपस उजा जी के बीच संबन्ध है सामय वस्थाओं को प्रभावित करने वाले कारक सांद्रण परिवर्तन, दाप परिवर्तन, अक्रिय कैस योग, ताप परिवर्तन और उत्प्रेरक का प्रभाव हैं प्रभाव हैं